बिहार में कोरोना संक्रमण में लगातार गिरावट के बीच आज 1,147 नए संक्रमित मरीज मिले हैं। इसके साथ राज्य में अब तक कोरोना का आंकड़ा 1,65,371 तक पहुंच गया है। हालांकि राहत की बात यह है कि सक्रिय मरीज 14,793 ही बचे हैं। वहीं बात करें कि पिछले 24 घंटे में मौत के आंकड़े तो लगभग 855 मौतें हो चुकी हैं। लेकिन राहत की बात यह है कि बिहार का रिकवरी रेट 91.17% है, जो राष्ट्रीय औसत से लगभग 13% अधिक है। स्वास्थ्य विभाग ने अपने अपडेट में बताया कि टेस्ट में जो 1,147 नए कोरोना मरीज मिले हैं, उनमें अकेले पटना जिले के 199 शामिल हैं। पटना में अब तक कोरोना के कुल 24,884 मरीज मिल चुके हैं, जिनमें से 22,797 लोग स्वस्थ हो चुके हैं। पटना के अलावा अन्य जिलों में 11 से लेकर 95 संक्रमित मरीज मिले हैं। कोरोना के शुरुआती दौर में बिहार में काफी कम मामले देखने को मिले थे, लेकिन प्रवासी मजदूरों की वापसी के बाद से बिहार में तेजी से कोरोना के मामले बढ़े, जो अब तक थमने का नाम नहीं ले रहे हैं। अनलॉक 4 में ये स्थिति और भी भयानक हो गई। राज्य के स्वास्थ्य सचिव ने बताया कि पिछले 24 घंटे में 1,465 संक्रमित ठीक हुए हैं। इस महामारी से अब तक 1,49,722 लोग ठीक हो चुके हैं। हालांकि सरकार का कहना है कि जिन लोगों की मौतें हुई हैं, उनमें से अधिकांश दूसरी कई गंभीर बीमारियों से भी शिकार थे। ब्यूरो रिपोर्ट, bihar tak.